Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। कुछ दिन पहले हमने एक पॉडकास्ट बनाया था और वो जो पॉडकास्ट था बेसिकली इस बात के ऊपर था कि हम लोग जो ब्लॉगर्स हैं या पॉडकास्टर्स हैं या youtube पे जो हम लोग काम करते हैं, हम लोगों को अपनी पूरी ज़िम्मेदारी के साथ में काम करना चाहिए। उसी के ऊपर एक पॉडकास्ट बनाया था क्योंकि एक और जो पॉडकास्टर हैं वो उन्होंने एक इररिस्पॉन्सिबल कमेंट किया था, जिसके बाद में वो सब चीज़ें सामने आ गई और सामने आने के बाद में उन्होंने सॉरी कहने के लिए अपना नया पॉडकास्ट बनाया था। उसी समय हमको लगा कि हमें इस बारे में बात करनी चाहिए कि हर चीज़ की एक सीमाएँ होती हैं, तो हमें अपनी सीमाओं में रह के, अपने लिमिट्स में रहकर ये सब चीज़ें करनी चाहिए, क्योंकि लोग जो है उसका वेट करते हैं और हमारी दी हुई इन्फॉर्मेशन को समटाइम ऑथेंटिक मानते हैं और मानना भी चाहिए, क्योंकि हमको ये सब चीज़ें पहले चेक करके ही देनी होती हैं। हमने वो पॉडकास्ट बड़ी शालीनता के साथ में और बहुत रेस्पेक्ट के साथ में हमने बनाया और उसमें कहने की कोशिश करी कि क्या सही है और क्या गलत है और कितनी ज़िम्मेदारी हमको निभानी चाहिए, और उसके अलावा हमारी जो लिमिट्स हैं उनको क्रॉस ना करके हमें सिर्फ वो चीज़ देनी चाहिए जिसके लिए कि लोग हमारी बातें सुनते हैं, यानी कि उन्हें कंटेंट मिलना चाहिए, उन्हें वो क्रस्ट मिलना चाहिए जो उसके अंदर से निकल कर आ रहा है। क्योंकि आप अगर अठारह मिनट का या बीस मिनट का कोई व्लॉग देखते हैं तो उसका पूरा का पूरा एनालिसिस क्या है, वो एक सही एनालिसिस आपको देनी होती है। और जैसे हर इंसिडेंट के बाद में आपको मूव ऑन करना होता है तो हम भी मूव ऑन करके उससे आगे। लेकिन अभी अभी एक बार फिर उनका एक पॉडकास्ट आया और जिसमें उनकी एक बनाई हुई एक पॉडकास्ट को कॉपी किया गया और उन्होंने इसमें रिवील किया था कि उन्होंने ditto same to same podcast उनका कॉपी कर लिया। और ऐसा कॉपी किया तो उनका कहना ये था कि कॉपी करना तो ठीक है, लेकिन कम से कम आप उसका क्रेडिट दे सकते हैं उसके लिए, लेकिन आपने कोई भी ऐसा क्रेडिट नहीं दिया। और इसी पॉडकास्ट में उन्होंने कुछ और पॉडकास्टरों का भी नाम ले दिया और जिसमें उन्होंने ये भी कहा कि चाचा की चर्चा या चाची की चर्चा जो भी है वो भी हमारे बारे में बात करते हैं, ऐसा उनके जो व्यूअर्स हैं वो सब बताते हैं। काश आपने वो हमारा पॉडकास्ट जो सुना होता, क्योंकि अगर वो सुना होता तो आपकी भाषा में तो शालीनता आती और रेस्पेक्ट आता एटलीस्ट दूसरों के लिए। लेकिन मैं इतना कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूँ कि आपने वो हमारा पॉडकास्ट पूरा का पूरा सुना था, क्योंकि उसमें उठाए गए पॉइंटों को आपने यूज़ किया है। क्योंकि उसके बाद में आपने जो डबल मीनिंग डायलॉग्स थे जिनके ऊपर हमने ऑब्जेक्ट किया था, जो बेसिकली शालीनता के ख़िलाफ़ हैं और आप किसी के लिए भी ऐसा नहीं कर सकते। दूसरी तरफ तो आप डब्बा को इस बात के लिए बोल रहे हैं कि वो जो है डबल मीनिंग डायलॉग यूज़ करती है, इस तरह की चीज़ें यूज़ करती है जो कि फैमिली ब्लॉग्स में पॉसिबल नहीं है। तो फिर आप दोबारा आप खुद ही ऐसा कैसे कर सकती हैं? इसी पॉइंट को हमने आपको बताया था और वो आपने इम्प्लीमेंट किया और उसके बाद में आपने उतना उतना यूज़ नहीं किया इस चीज़ को। इसके अलावा भी हमने कुछ और पॉइंट उठाए थे आपके ऊपर, तो आपने वो देखा तो है। आप कितना भी जो झूठ बोल रहे हैं या भी अनजान बन लें, हम ये वाला पॉडकास्ट बिल्कुल नहीं लेकर आते, लेकिन लेकर आना पड़ा क्योंकि आपने इस चीज़ को बड़ी अनरेस्पेक्टफुली आपने ये बोला। हमको सब लोगों की बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करनी चाहिए जो भी वर्क करते हैं। आप ये कहते हैं कि आप तो दो दो दिन रिसर्च करते हैं, ठीक है, तो आप कैसी रिसर्च करते हैं ना, इसकी तारीफ़ तो बहुत ज़्यादा रेडिट पे होती है। और वो रेडिट वाले ये कहते हैं कि आप तो इतना रिसर्च करती हैं, इतना अच्छा कंटेंट लेकर आती हैं, आपको उसका सैंपल के तौर पे हम रेडिट के ना कुछ स्क्रीनशॉट्स डाल रहे हैं, आप थोड़ा अपनी तारीफ़ ज़रा वहाँ पर देख लीजिएगा, क्योंकि आपको आपके जितने व्यूअर्स हैं ना वो तो आपको बहुत तारीफ़ करते ही करते हैं, तो आप थोड़ा सा ये भी देख लीजिए कि आप कहाँ से कंटेंट लेकर आते हैं और उसके बाद में आपकी तारीफ़ कहाँ कहाँ हो रही है। आप कितना रिसर्च करते हैं इसका तो सबूत ये है कि आपने अभी हाल ही में पिछले तीन महीने के अंदर दो बार आपने अपने पॉडकास्ट में सॉरी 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 बोला है कि आपसे गलती हुई है। साथ ही साथ आपने दो तीन बार अपने पॉडकास्ट को एडिट भी किया है, यानी आपने पॉडकास्ट अपलोड कर दिया और उसके बाद में उसका कुछ पोर्शन कट किया, आपको पता है कि किस पॉडकास्ट में आपने कट किया था। तो हम भी मानते हैं आप कितने ज़िम्मेदार हैं, हम मानते हैं बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदार हैं आप तो, और बहुत ज़्यादा रिसर्च के बाद में आप अपने पॉडकास्ट बनाते हैं। मैंने खुद देखा है कई बार कि हमारे जो पॉडकास्ट होते हैं वो शायद या तो पहले आ जाते हैं इसलिए तो वो उन पॉडकास्ट को काफ़ी जो दूसरे पॉडकास्टर्स हैं या रोस्टर्स हैं वो उसको यूज़ करते हैं, पर हमने तो कभी कंप्लेन नहीं करी, क्योंकि बेसिकली क्या है कि बेसिक तो सबका एक ही है, यानी कि वो व्लॉग तो एक ही है। अब देखने का नज़रिया अलग अलग होता है, तो ज़रूरी नहीं है कि जो बात हम सोचते हैं वो दूसरा नहीं सोच सकता, इसलिए हम इसको बड़े नॉर्मली लेते हैं, हम इसको कभी भी इस तरह से नहीं लेते हैं। लेकिन आप अगर इसको इस तरह से सोचते हैं तो ये आपकी सोच है और आपकी आपकी गलती है। अगेन हम तो वही बात कहेंगे जो हमने पिछले पॉडकास्ट में कही थी कि समवेयर मैच्योरिटी इज़ मिसिंग, यानी कि आपको कहीं ना कहीं मैच्योरिटी लानी पड़ेगी अपने इन चीज़ सोच के अंदर। अब मैं बार बार वो सब एग्जाम्पल्स देना पसंद नहीं करता कि जो डबल मीनिंग वाले हमने आपको एग्जाम्पल्स दिए थे। अगर आपको और चाहिए तो और भी एग्जाम्पल्स हम आपको दे देंगे कि आप किस तरह की लैंग्वेज यूज़ करते हैं इस तरह के पॉडकास्ट वगैरह में, जो बेसिकली देखा जाए इसके ऊपर कोई ये नहीं होता कि ये बच्चों के लिए जाएगा नहीं जाएगा, क्योंकि ना तो हमारे टाइटल ऐसे होते हैं और ना ही हमारे फ़ोटो ऐसे होते हैं कि ये बच्चों तक नहीं जाएगा। अरे ये पॉडकास्ट भी बच्चे भी सुन सकते हैं और वो भी सुनते होंगे जो बेसिकली इन चीज़ों को देखते हैं। आज का जो यूथ है वो बेसिकली बहुत ज़्यादा एडवांस है और वो जब इन चीज़ों को पसंद करने लगता है तो वो इनके रोस्टर्स और इन सब के वीडियोस वगैरह भी देखते हैं। तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि आप ये सोचें कि हम जो बोल रहे हैं वो तो फ़न में बोल रहे हैं बोल रहे हैं। और सबसे गंदी बात तो मुझे ये लगी कि आपने अपने आप को भी यूज़ किया उसके लिए।
यानी जो जनाब है, जनाब की जो चीज़ें चीज़ें की बात करी है आपने, और आप अपना उसमें कंटेंट अपने आप को यूज़ कर रहे हैं, उससे उसका संबंध जोड़ रहे हैं, कितना गंदा लगता है आपको इस तरह से बोलना। तो अगर हमारे आप आपको ये सब बातें अच्छी लगी होती तो आप ऐसा ना करते। खैर एनीवे मैं तो ये भी कहूँगा कि आपने उसके बाद में सुधार किया है, लेकिन ये जो पॉडकास्ट लेकर आए और आपने इस तरह से नाम लिया, ये ये बिल्कुल भी काबिल तारीफ़ नहीं है और ये बिल्कुल ही हेटेड है। यानी आप कहीं ना कहीं किसी की ग्रोथ वगैरह देख रहे हैं तो उसके बाद में आप कुछ भी कहेंगे, लेकिन आप अगर अपने कंटेंट्स के बारे में कंसंट्रेट करें तो आपको पता लगेगा। यानी रोस्टर्स जो हैं वो भी क्या कंटेंट हमें दे रहे हैं वो भी तो देखना चाहिए ना। ये ठीक है आप थोड़े से फेमस हो गए हैं, आपके कुछ व्यूअर्स ज़्यादा हो गए, आपके subscriber ज़्यादा हो गए, आपकी जो इनकम है वो भी अच्छी हो गई, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो है इस तरह से करेंगे। ग्राउंड टू the earth हमें रहना ही चाहिए और हमने हमें अपनी बेसिक्स नहीं छोड़नी चाहिए। साथ साथ अपनी लिमिटेशंस हमें पता होनी चाहिए, हम किन किन लिमिटेशंस में बात करते हैं और कहाँ तक जा सकते हैं। रही बात रिसर्च की, तो रिसर्च कीजिए, बिल्कुल कीजिए, और रिसर्च करने के बाद में ही आप उसको दीजिए, क्योंकि जब तक कोई इन्फॉर्मेशन एथेंटिक ना हो तो हमें किसी भी तरीके से सोशल मीडिया के ऊपर नहीं लानी चाहिए। क्लिक बैट करना, कुछ और कहकर कुछ और दिखाना, ये एक अच्छी निशानी नहीं होती। और हमने तो जितने भी video बनाए हैं उनमें बहुत ही शालीनता का उपयोग किया है, और कभी भी कुछ को कहते समय हमने हमेशा जी और ये सब वर्ड यूज़ किए जो रेस्पेक्टफुल वर्ड्स होते हैं। हमने क्या दूसरे पॉडकास्टरों की तरह उनकी खिल्ली उड़ाने के लिए वो कुछ गंदे वर्डों का इस्तेमाल नहीं किया है। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि ये एक कला है जो पॉडकास्ट जो है, और साथ साथ में रोस्टिंग भी एक कला है जो बेसिकली गाइडेंस देती है इस बात के ऊपर कि आप जो दिखा रहे हैं उसका जो सोसाइटी पे असर है वो कैसा है। तो इस बात के लिए हम पूरे तरह से ज़िम्मेदार होने चाहिए और हमें पता होना चाहिए कि हम ये क्या बोलने जा रहे हैं और क्या दिखा रहे हैं। ऐसा ही नहीं है, ऐसे तो ना जाने कितने टॉपिक्स हैं और बहुत सारे टॉपिक्स पे हम बहुत कुछ बोल सकते हैं, लेकिन हम उन टॉपिक्स पे ही बोलते हैं जिनकी हम पूरी तरह से ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, या फिर ये कहिए कि जिनके ऊपर टाइम लगाकर थोड़ा सा रिसर्च की जाती है। ये खाली ऐसा नहीं है कि आप अपने व्यूज़ दे रहे हैं, आप क्या सोचते हैं उसके बारे में, ये वो चीज़ नहीं है। ये वो चीज़ है कि जो आप डेटा लेते हैं, यानी जो इस समाज में हो रहा है उसको प्रोसेस करते हैं, उसको देखते हैं कि समाज के लिए क्या अच्छा है और वो हमें क्या बोलना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आप जो अपने व्यूज़ देते हैं। तो हम इस जिम्मेदारी को बहुत अच्छी तरह निभाते हैं। तो इस पॉडकास्ट को यहीं ख़त्म करते हैं। आप चाहें तो इसके लिए और दो तीन पॉडकास्ट बना सकते हैं, पर अगर आप मैच्योरिटी का उपयोग करेंगे तो शायद आप इन बातों को समझेंगे और अपने सुनी सुनाई बातों पे, व्यूवर्स के कमेंट्स पे, इन सब पर ना विचार करके अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करेंगे और इसके ऊपर बेटर वे में रिएक्ट करेंगे। इवन then अगर इसके बाद में भी अगर कोई चीज़ें हमारी आपको पसंद नहीं आई हो या फिर हमने कहीं अप, अपनी सीमा वो लांगी हो, वैसे ऐसा किया नहीं है तो हम उसके लिए अगेन सॉरी बोलते हैं, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी को भी हर्ट करना नहीं है, ना ही किसी को दूसरे को बुरा कहकर खुद अपने आप को अच्छा कहने का है। बेसिकली हम वही बात कहते हैं जो कि सोसाइटी के लिए अच्छी है। तो इस पॉडकास्ट को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अपने अपने अगले पॉडकास्ट में। और खुश रहिए, खुशियाँ बांटिए और रिश्तों की परवाह कीजिए, क्योंकि ये रिश्ते ही होते हैं जो कि हमें ज़िंदगी में आगे ले जाते हैं। शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू.